हेलो गाइस, तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि अपने Google Ads अकाउंट पे आप कैसे प्रमोशन एक्सटेंशन का यूज़ कर सकते हो, जो कि प्रोडक्ट और सर्विस दोनों में एप्लीकेबल हो सकता है और ये आपके C T Rs which is engagement rate और आपकी परफॉर्मेंस को काफ़ी अच्छा इंक्रीज कर सकता है। तो आपको अपने अकाउंट पे जाना है, जैसे कि आप ऊपर स्क्रीन पे देख रहे हो, एसेट सेक्शन में जाना है, एक एड्स एंड एसेट करके लेफ्ट कॉलम में सेक्शन आएगा, उसके अंदर एसेट सेक्शन में जाना है। उसके बाद प्रमोशंस करके आपको दिखेगा, जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। उसके बाद उस सेक्शन में जाके आपको प्लस पे क्लिक करना है, तो ऐसी कुछ स्क्रीन ओपन होगी। वो आप चूज़ कर सकते हो कि वो प्रमोशन किसी स्पेसिफिक कैंपेन पे अप्लाई करना है, एड ग्रुप या अकाउंट पे। तो इधर हम अकाउंट लेते हैं फॉर एग्जांपल। किस ओकेजन का अगर कोई प्रमोशन है, Holi, Independence Day, Mother's Day, mostly सारे ओकेजन इधर मेंशन होते हैं। अगर किसी ओकेजन का नहीं भी है तो आप नन सेलेक्ट करें। इधर इधर आपको अपनी करेंसी डालनी है, जैसे इधर I N R है, आप टाइप करो I N R, इधर आ जाएगा। क्या वो मॉनेटरी या परसेंटेज डिस्काउंट है, जैसे या up to monetary up to percentage. जैसे मेरा अगर अप टू 40% ऑफ है तो मैं इधर लिख दूंगा अप टू 40% ऑफ। वो किस आइटम पे ऑफ है वो भी आप लिख सकते हो, up to 40% off on online tuitions for example, right. इधर आप अपना फाइनल यूआरएल डाल सकते हो, किस लैंडिंग पेज पे वो जाना चाहिए। अगर कोई प्रमोशंस का कोई एक्स्ट्रा पेज बनाया आपने तो वो आप इधर डाल सकते हो। प्रमोशन डिटेल्स की आ, कोई अगर ऑर्डर के अबव की एप्लीकेशन है, कोई टर्म्स एंड कंडीशन है या प्रोमो कोड है कोई, जैसे अगर मैं डालता हूँ इधर टेस्ट 40, तो ये प्रोमो कोड आपके ऐड पे भी दिखेगा, जो आपके काम को आसान कर देगा, राइट। एंड इसमें आप ड्यूरेशन भी डाल सकते हो, जैसे ये आज से स्टार्ट हुआ और ये अगर मुझे एंड करना है, जैसे आज है एट्थ, राइट, और अगर मुझे दिखाना है कि ये एंड्स इन जुलाई 10, तो ऐसे करके दिखेगा टू क्रिएट that urgency. तो ऐसे करके आपको राइट में प्रीव्यू भी दिखेगा और लेफ्ट में आप इसको इस तरीके से सेट कर सकते हो। Hope it helps. Follow me for more such paid media marketing tips.